तो दोस्तों आईपीएल 2024 के Points Table में हमें हर दिन कई बड़े उलटफेर देखने को मिल रहे हैं, जहां आज आईपीएल 2024 का 22वां मैच चेन्नई सुपर किंग्स बनाम कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच खेला गया और इस 22वें मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर Points Table में बड़ा बदलाव कर दिया, जहां Chennai Super Kings points table में बड़ी बढ़त बना ली है तो वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम किस पायदान पर है और किस टीम के पास कितना पॉइंट है और यहां से अब प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को कितने मैच और जो है जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी को बता दूं, अगर आपको किसी भी मैच का टॉस विनर या मैच विनर का प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raghav Cricket analyst को कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी पूरी डिटेल आपको डिस्प्ले पे देखने को मिल पा रही होगी। इनका प्रेडिक्शन काफी बेहतर रहता है। तो दोस्तों 22 मैचों के बाद जो टीम Points Table में सबसे आखिरी यानी 10वें पायदान पर है वो है दिल्ली कैपिटल। ऋषभ पंत की कप्तानी वाली टीम दिल्ली कैपिटल जो है 10वें पायदान पर बनी हुई है। इस टीम ने अब तक पांच मैच खेला है और इन पांच मैचों में से सिर्फ एक मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि चार मैचों में दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा है। अभी दिल्ली कैपिटल्स के पास टोटल दो पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है minus one point three seven zero, जो कि काफी खराब है। अभी आने वाले इस टीम को नौ मैच और खेलने और इन नौ मैचों में से दिल्ली कैपिटल्स को कम से कम आठ मैच में और जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा। वहीं दिल्ली कैपिटल्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला 12 अप्रैल को लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ खेला जाएगा। वहीं Points Table में नौवें पायदान पर है Royal Challengers Bengaluru. Faf du Plessis की कप्तानी वाली टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का प्रदर्शन अब तक उतना बेहतरीन नहीं रहा। जहां इस टीम ने अब तक पांच मुकाबला खेला है और इन पांच मुकाबले में सिर्फ एक मुकाबले में इस टीम को जीत मिली है, जबकि चार मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल दो पॉइंट है, तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का जो नेट रन रेट है minus zero point eight four three है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को नौ मैच और खेलना और इन नौ मैचों में से कम से कम आठ मैच में इस टीम को और जीत हासिल करनी होगी। साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं ये टीम अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला मुंबई इंडियंस के खिलाफ ग्यारह अप्रैल को खेला जाएगा और ये मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस दोनों ही टीमों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस मुकाबला रहने वाला है। जबकि पॉइंट्स टेबल में जो टीम आठवें पायदान पर है वो है आईपीएल में पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस। हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियंस जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से एक मैच में इस टीम ने जीत हासिल किया, जबकि तीन मैचों में मुंबई इंडियंस को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल दो पॉइंट है, तो मुंबई इंडियंस का जो नेट रन रेट है minus zero point seven zero four है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को दस मैच और खेलें और इन दस मैचों में से कम से कम आठ मैच में इस टीम को जीतने के साथ साथ अपना नेट रन रेट काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं मुंबई इंडियंस अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला ग्यारह अप्रैल को रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ खेला जाएगा और ये मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाने वाला है। जबकि पॉइंट्स टेबल में जो टीम सातवें पायदान पर है वो है गुजरात टाइटन। शुभमन गिल की कप्तानी वाली टीम गुजरात टाइटन का प्रदर्शन आईपीएल 2023 में अब तक उतना बेहतरीन नहीं रहा है। वहीं जहां इस टीम ने अब तक आईपीएल 2024 में पांच मैच खेली है और इन पांच मैचों में से सिर्फ दो मैच में इस टीम को जीत मिली है, जबकि तीन मैचों में गुजरात टाइटन को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है, तो गुजरात टाइटन का जो नेट रन रेट है माइनस में minus zero point seven nine seven है। अब इस टीम को नौ मैच और खेलें और इन नौ मैचों में से कम से कम सात मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी। साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट भी काफी बेहतर करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं गुजरात टाइटन अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाले वो मुकाबला राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेला जाएगा दस अप्रैल को। पॉइंट्स टेबल में छठे पायदान पर बनी हुई है पंजाब किंग। पंजाब किंग शिखर धवन की कप्तानी वाली टीम जो अब तक चार मैच आईपीएल 2024 में खेल चुकी है और इन चार मैचों में से जहां दो मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है तो इन दो मैचों में पंजाब किंग्स को हार का सामना भी करना पड़ा है। अब इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है, तो पंजाब किंग का जो नेट रन रेट है माइनस में minus zero point two two zero है, जो कि थोड़ा खराब है। अब इस टीम को दस मैच और खेले और इन दस मैचों में से कम से कम सात मैच में इस टीम को और जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं पंजाब किंग्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है और मुकाबला कल यानी नौ अप्रैल को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेला जाएगा और यह मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण मुकाबला रहने वाला है। पॉइंट्स टेबल में जो टीम पांचवें पायदान पर वो है सनराइजर्स हैदराबाद। पैट कमिंस की कप्तानी वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद जो अब तक चार मुकाबला आईपीएल 2024 में खेली है और इन चार मुकाबले में से दो मुकाबले में इस टीम ने जीत हासिल की है, जबकि दो मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद को हार मिली है। अब इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है। नेट रन रेट जो है सनराइजर्स हैदराबाद का प्लस में काफी बेहतरीन है, प्लस zero point four zero nine इस टीम का नेट रन रेट है। अब इस टीम को दस मैच और खेलें और आने वाले इन दस मैचों में से सात मैच में कम से कम और इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला पंजाब किंग के खिलाफ 9 अप्रैल को खेला जाएगा और यह मुकाबला चंडीगढ़ में खेला जाने वाला है।
जबकि पॉइंट्स टेबल में जो टीमें चौथे पायदान पर है वो है लखनऊ सुपर जायंट्स। केएल राहुल की कप्तानी वाली टीम लखनऊ सुपर जायंट्स का प्रदर्शन आईपीएल 2024 में अब तक काफी बेहतरीन रहा। इस टीम ने अब तक चार मुकाबला खेला है और इन चार मुकाबलों में से तीन मुकाबले में इस टीम को जीत मिली है, जबकि सिर्फ एक मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स को हार का सामना करना पड़ा है। अभी इस टीम के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन लखनऊ सुपर जायंट्स का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी बेहतर है, प्लस 0.775 इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को आने वाले 10 मैच और खेलें और इन 10 मैचों में से कम से कम 6 मैच में और इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला रहने वाला है दिल्ली कैपिटल के खिलाफ 12 अप्रैल को, और यह मुकाबला जो रहने वाला है लखनऊ में खेला जाएगा। पॉइंट्स टेबल में तीसरे पायदान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली team Chennai Super King. Ruturaj Gaikwad की कप्तानी वाली टीम चेन्नई सुपर किंग ने आज के मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर पॉइंट्स टेबल में तीसरे पायदान पर पहुंच चुकी है, जहां इस टीम ने अब तक पांच मैच खेला है और इन पांच मैचों में से तीन मैच में इस टीम ने जीत हासिल किया है, जबकि दो मैचों में चेन्नई सुपर किंग को हार मिली है। चेन्नई सुपर किंग के पास अभी टोटल छह पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी ज्यादा बेहतरीन है। चेन्नई सुपर किंग को अभी नौ मैच और खेलें और इन नौ मैचों में से कम से कम छह मैच में और इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं चेन्नई सुपर किंग का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला मुंबई इंडियंस के खिलाफ 14 अप्रैल को खेला जाएगा। यह मुकाबला काफी रोम-, ज्यादा रोमांचक रहने वाला है, जबकि पॉइंट्स टेबल में दूसरे पायदान पर है आज का मैच हारने वाली team Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight Riders को आज के मैच में चेन्नई सुपर किंग ने हरा दिया। श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से इस टीम ने तीन मैच में जीत हासिल की है, जबकि सिर्फ एक मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को हार का सामना करना पड़ा। अभी कोलकाता नाइट राइडर्स के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इस टीम का जो नेट रन रेट प्लस में काफी ज्यादा बेहतरीन है। अभी इस टीम को दस मैच और खेलें और इन दस मैचों में से कम से कम छह मैच में और इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स का अगला मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ खेला जाएगा और यह मुकाबला चौदह अप्रैल को खेला जाने वाला है। कोलकाता नाइट के होम ग्राउंड ईडन गार्डन में यह मुकाबला रहने वाला है, जबकि पॉइंट्स टेबल में पहले पायदान पर बनी हुई राजस्थान रॉयल्स। संजू सैमसन की कप्तानी वाली टीम राजस्थान रॉयल्स का प्रदर्शन अब तक आईपीएल 2024 में काफी बेहतर है। इस टीम ने अब तक आईपीएल 2024 में चार मैच खेला है और चार के चारों मैच में राजस्थान रॉयल्स ने जीत हासिल कर ली है। अब इस टीम के पास टोटल आठ पॉइंट है, तो राजस्थान रॉयल्स का जो नेट रन रेट है प्लस में बेहतरीन है, प्लस one point one two zero इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को दस मैच और खेलना और इन दस मैचों में से कम से कम पांच मैच में और जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं राजस्थान रॉयल्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला 10 अप्रैल को गुजरात टाइटंस के खिलाफ खेला जाएगा और ये मुकाबला राजस्थान रॉयल्स के होम ग्राउंड जयपुर में खेला जाने वाला है। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2024 का नया पॉइंट्स टेबल जो कि 22वें मैच चेन्नई सुपर किंग्स बनाम कोलकाता नाइट्स के मैच के बाद का है। तो आपको क्या लगता है आईपीएल 2024 में क्या कोलकाता नाइट प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। अगर आप वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.